सर्दी में पसीना कब निकलता है सर्दी में पसीना तब निकलता है जब प्रेमिका के साथ हो और पत्नी आ जाए आपको अपनी पत्नी सुन्दर कब लगी जब वो सादी से पहले अपने घर में थी तब बहुत ही सुन्दर क्या आप अपनी पतनी का कहा मानते हैं उसके लावत चारा भी क्या है ये बता दे ये बात कितनी अजीव है शादी से पहले जो लड़की सूरज और चांद लगती है शादी के बाद वही लड़की हिटलर लगने लगती है ऐसा क्यों भाई अशली बात तो ये है इस्तिमाल करने के बाद ही तो पता लगता है कि चीज क्या है अजब तेरी कुद्रत अजब तेरा खेल सुरेंद्र शर्मा के सिर्फे चमेली का तेल मज़ा तो तब हो जब समेली तेल लगा है सुरेम शर्मा शर्मा जी आप किस तरह की मौत पसंद करेंगे मैं तो वो मौत पसंद करूँगा जो तेरे बाद है कहते हैं चादर जितनी हो उतने ही पैर फैलाने चाहिए और अगर चादर पैरों से लंबी हो तो क्या करें अगर चादर पैरों से लंबी हो तो दूसरों के पैर अपनी चादर में समा लेने चाहिए जब भगवान चपपट फाड़ के पैसा दें तो क्या करना चाहिए उस नहीं करना चीए पहले चपट ठीक करवा लेना चीए शर्मा जी मैं स्वर्ग का रास्ता जानना चाहता हूं जानने की क्या जुरते हार है बया कर ले तब पता लग जाएगा बया से पहले वाला रस्ता स्वर काईथा ढूला घोडी की बजाय गदे पर क्यों नहीं बैठता है इसलिए नहीं बैठता कि गदा अपने उपर कभी बी गदे को नहीं बठाएगा संसार में सभी कारे जब सीधे होते हैं तो पान ही उल्टा क्यों लगाये जाता है अगर शादी दुरघटना है तो सगाई क्या है सगाई वो है जिसमें लिखा हुआ है ठहरी आगे खतरनाक मोड है यदि दर्वाजे पर प्रेमिका और भगवान दोनों खड़े हूँ तो सबसे पहले किसका स्वागत करना चाहिए स्वागत तो बाद में करूँगा पहले मैं भगवान से पूछूँगा आप मेरे लिए आये हो या इसके लिए आये अगर आप जलाद होते हैं आपको अपनी पत्नी की फांसी का हुक्म होता तो आप क्या करते हैं देखिए हमारे काईदा है कि जलाद कभी भी जलाद को फांसी नहीं देगे भारत में कितने मोड हैं? भाई दो ही मोड हैं, रेक दायां रेक बायां यदि आप घर पहुंचते हैं, आपकी बीवी आपके उपर गर्म हो जाएं, तो आप क्या करेंगे? मैं तो थंड़ा ही घर पहुंचता हूँ, थंड़ा ही रहुंगा ताली एक हाथ से कैसे बज़ती है उस हाथ से अपने गाल पर तमाचा मार ले बज़ जाएगी यदि केंद्रि मंत्री मंदल में हाथ से मंत्री का पद होता तो क्या आप मंत्री बनना पसंद करते हैं मैं सवाली पैदानी में प्रधान मंत्री से नीचे की बात सोची नहीं सकते। लातों के भूत बातों से नहीं मानते, अगर लातों से भी ना माने तो तो ऐसा है उसके भूत की माल लेने चीए। अगर आपकी बीवी का अपरण हो जाए तो सबसे पहले आप क्या करेंगे। जिसने अपरण किया उसकी आत्मा की शांती की प्रयात्ना करना। कहावत है कि खिस्यानी बिल्ली खंबा नोचे, आप खिस्या जाने पर क्या करते है। मैं तो खिष्या जाने पर बिल्ली कोई नोसता हूं घटना और दुरघटना में क्या अंतर है? एक ही अंतर है, पत्नी गूम हो जाए तो घटना और मिल जाए तो दुरघटना यह पूछ रहे हैं कि मेरी चार प्रेमिक आये हैं, मैं चारों से एक जितना प्यार करता हूं आप बताएए मैं किस तरफ जाओं मेरी समझ में नहीं है मेरे ख्याद से तुझे उपर जाला जाना से यह श्रीमान कह रहे हैं, आपकी फोटो देखकर मुझे अपनी स्वरग्य पत्नी की याद आती है अब आप बताएं मैं क्या करूँ फोटो देखकर याद आती है तेरी स्वरग्य पत्नी की अगर मेरी जैसी फोटो तेरी पत्नी थी तो तुझे स्वर्गबास ही होना चीए कहते हैं पिता आकाश से बड़ा होता है मा प्रत्वी से अगर आपके माता पिता के बीच जगड़ा हो जाए तो आप क्या करेंगे देखो रूस और अमरीका के बीच में जगड़ा हो जाए तो छोटे देशों को चुप रहना चीए आज देश को जरूरत है एक गांधी की वह कब और कहां पैदा होंगे कब कहां की तो मैं नहीं जानता अपने अंदर के गौड़ से को मार दो हर व्यक्ति गांधी हो जाएगा